Hello guys, welcome to Pargati idea. आज हम क्लास नाइन्थ के हिस्ट्री के सेकंड चैप्टर, जिसका नाम है socialism in Europe and the Russian revolution, इसको कवर करने वाले हैं। इस चैप्टर को हम अलग अलग पार्ट्स में डिवाइड करके कर, कवर करेंगे। चलिए स्टार्ट करते हैं। लास्ट स्लाइड में हमने देखा था कि कैसे सोसाइटी जो है वह तीन पॉलिटिकल ट्रेडिशंस में डिवाइड हो जाती है, तीन पार्ट्स में डिवाइड हो जाती है according to their thinking, according to their thoughts, liberals, radicals and conservatives. आज के स्लाइड में हम ये जानेंगे कि लिबरल, रेडिकल और कंजर्वेटिव्स, इनकी क्या थिंकिंग थी, कैसे ये विचार रखते थे, उनके बारे में जानेंगे। सबसे पहले करते हैं लिबरल्स। लिबरल्स कौन थे? They wanted a nation which accepted all religions. ये क्या चाहते थे कि जो स्टेट है, जो गवर्नमेंट है, वो हर किसी रिलीजन्स को एक्सेप्ट करे, हर किसी को सेम जो है एक लेवल पे रखे, सबको जो है सम्मान दे, सबकी रिस्पेक्ट करे। देखो रसिया में क्या था कि ऑर्थोडॉक्स जो रिलीजन था उसको जो है प्रोटेक्ट किया जाता, उसको प्रोटेक्शन दी जाती थी, उसको एक, एक तरह से राजधर्म बनाया गया था और बाकी जो रिलीजन्स थे उनको एक्सेप्ट नहीं किया जाता था, उनका जो है ऑब्जेक्शन किया जाता था या उनको जो है साइड बाई किया जाता था। तो वो ये लिबरल्स जो थे ये चाहते थे कि नेशन जो है वो हर किसी रिलीजन्स को जो है, जितने भी रिलीजन्स नेशन में हैं उन सबको एक्सेप्ट करें, उनकी रिस्पेक्ट करें। They were also against uncontrolled power of dynasty rule. और जो ये लिबरल्स थे ये क्या थे, ये अनकंट्रोल्ड पावर जो डायनेस्टी रूल के हाथों में होती है, यानी कि जो मोनार्क होते थे, जो किंग होते थे, यानी कि किंग, किंग के बाद उनका, उनका बेटा, उनके बेटे के बाद फिर उनका पोता, तो इस तरह से जो सिचुएशन चलती थी, तो डायनेस्टी रूल में जो अनकंट्रोल्ड पावर उनके हाथों में रहती थी और आम पब्लिक जो है वो पिसती रहती थी। वो चाहते थे कि इस तरह की गवर्नमेंट ना हो या इस तरह की जो पावर सिर्फ डायनेस्टी रूल के हाथों में ना हो, तो वो इसके खिलाफ थे। ओके, नेक्स्ट आता है कि they wanted electric elected parliamentary government subject in the laws. तो ये क्या चाहते थे कि ये चाहते थे कि गवर्नमेंट जो है वो पार्लियामेंट्री सिस्टम वहाँ पर एस्टेब्लिश हो, स्टेट के अंदर गवर्नमेंट पार्लियामेंट्री सिस्टम हो, गवर्नमेंट जो है वो लॉ के अकॉर्डिंग काम करे। एक तरह से वो चाहते थे कि कॉन्स्टिट्यूशन जो है वो डिफाइन किया जाए, कॉन्स्टिट्यूशन जो है वो एस्टेब्लिश किया जाए। ओके, तो लिबरल्स की थिंकिंग क्या थी कि लिबरल्स जो है ऑल रिलीजियंस को एक्सेप्ट करवाना चाहते थे, गवर्नमेंट की स्टेट जो है ऑल रिलीजन्स को एक्सेप्ट करे। सेकंड, वो जो डायनेस्टी रूल थे उसके खिलाफ थे, उसको अपोज करते थे, उसके अगेंस्ट थे। थर्ड जो है ये पार्लियामेंट्री गवर्नमेंट है उसको मानते थे और सब्जेक्ट टू लॉ, यानी कि लॉ को जो है ये कॉन्स्टिट्यूशन एक तरह से कह सकते हैं कि कॉन्स्टिट्यूशन बनाना चाहते थे या लॉ के अकॉर्डिंग जो है गवर्नमेंट, इलेक्टेड गवर्नमेंट जो है ये चाहते। But there is a strange point in liberals.
वो क्या था कि they did not believe in universal adult franchise. एक सिंगल पॉइंट जो है इनके बारे में स्ट्रेंज ये था कि इनको हम कह सकते हैं कि लिबरल्स और डेमोक्रेट्स को ये एक दूसरे की जो आइडियोलॉजी उसको डिफरेंट क्रिएट करने में जो ये पॉइंट है ये मेजर पॉइंट माना जाता है कि जो लिबरल्स थे वो ये इस बात में बिलीव नहीं करते थे कि यूनिवर्सल एडल्ट फ्रेंचाइजी है वो प्रोवाइड की जाए। वो सिर्फ ये चाहते थे कि only man with property should be allowed to cast vote. तो ये चाहते थे कि जो जिस मैन के पास यानी कि जो प्रॉपर्टी रखता है उस मैन को सिर्फ है वोटिंग राइट मिलना चाहिए। एंड वुमेंस राइट्स के uh, ये अगेंस्ट एक तरह से थे, या इनको इन्होंने जो है वो साइलेंट थे इस बारे में कि वुमेंस के राइट्स को uh, के लिए ये डिसएग्री थी। ओके, अब करते हैं रेडिकल्स। रेडिकल्स कौन थे? They wanted government of majority of problem population. तो रेडिकल्स जो थे वो ये चाहते थे कि जो गवर्नमेंट बने वो मेजोरिटी के अकॉर्डिंग, पॉपुलेशन की मेजोरिटी के अकॉर्डिंग बने। देखो वो लोग जो थे वो किंग यानी कि मोनार्क यानी कि डायनेस्टी रूल थे उसके अगेंस्ट थे। रेडिकल्स क्या थे? रेडिकल्स जो है गवर्नमेंट बनाना चाहते थे पॉपुलेशन की मेजोरिटी के अकॉर्डिंग। ओके, सेकंड था कि they opposed privileges of landlords and factory owners. तो ये किसके अपोजिट थे? ये जो लैंडलॉर्ड्स और फैक्ट्री ओनर्स हैं उनको जो एक तरह से विशेषाधिकार जो मिले हुए थे उनके ये अगेंस्ट थे, ये उनके अपोजिट थे। लिबरल्स क्या थे? लिबरल्स जो हैं मोनार्की के अगेंस्ट थे, लिबरल्स जो हैं वो डायनेस्टी रूल के अगेंस्ट थे। और रेडिकल्स क्या है? रेडिकल्स लैंडलॉर्ड्स और फैक्ट्री ओनर्स को जो प्रिविलेजेस मिले थे या उनके अगेंस्ट थे। ओके, दे इन यहाँ पे एक स्ट्रेंज पॉइंट ये है कि they were in support of womens. तो ये ये चाहते थे कि यहाँ पर जो है ये चाहते थे कि वुमेंस को जो है मेंस के इक्वल जो है राइट मिलने चाहिए। ओके, अब नेक्स्ट आता है कंजर्वेटिव्स। अब कंजर्वेटिव्स कौन थे? They opposed both radicals and liberals. जो कंजर्वेटिव थे ये रेडिकल्स और लिबरल इन दोनों की थॉट्स के अगेंस्ट थे। इन द बिगनिंग स्टार्टिंग में क्या था कि ये they were not ready for the any change. Starting में ये क्या थे कि ये किसी भी चेंज के अगेंस्ट थे, ये नहीं चाहते थे कि इनको मानना था कि जो जैसा है वैसा ही चलता रहना चाहिए। बेसिकली हम कहें कि कंजर्वेटिव्स कौन थे? आ, ये अपर क्लास के लोग थे या मोनार्की या नोबेलिटी से जो बिलोंग करने वाले थे वो लोग जो थे आ, वो कंजर्वेटिव थिंकिंग में आते थे। वो चाहते थे क्यों उनको बेनिफिट हो रहा था इस चीज़ से, वो चाहते थे कि जो ट्रेडिशन चला हुआ है उसी ट्रेडिशन को फॉलो किया जाना चाहिए। That past had to be respected and change had to be brought out, यानी कि स्लोली पहले क्या था कि ये चाहते ही नहीं थे कि कोई भी चेंज है वो होना चाहिए, लेकिन धीरे धीरे जो है इनको समझ आने लग गया, या फिर ये लगा लो कि रिवॉल्यूशन के या उस टाइम पे जो सिचुएशंस थी उन सर्कमस्टांसेस को देखते हुए, जैसे फ्रेंच रिवॉल्यूशन में रिवॉल्यूशन हुआ था तो उनको देखते हुए फिर इनके माइंड में भी आने लगा कि they believed that past had be to be respected. तो मतलब इनको ये लगता था कि जो हमारा पास्ट है उसकी तो जो ट्रेडिशन हमारे चले हुए उनकी हमें रिस्पेक्ट करनी चाहिए एंड चेंज जो जो चेंज जो भी लेके आने हैं उनको जो है स्लोली प्रोसेस में लेके आना चाहिए, उनको धीरे धीरे लेके आना चाहिए।